Hello students and all the viewers, today my topic is profit और लॉस परसेंट। तो अगर मैं पिछले वीडियोस की बात करूं तो पिछले वीडियोस में हमने फ्रैक्शन, फ्रैक्शन के टाइप्स, उसके अलावा फ्रैक्शन की एडिशन, सब्ट्रैक्शन, अलजेब्रा और उसके अलावा हमने डेसिमल नंबर को फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, फ्रैक्शन को हम प्रॉपर परसेंट में कैसे कन्वर्ट करते हैं और परसेंट को हम फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो बहुत सारे टॉपिक्स हमने डिस्कस कर लिए थे जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे according to the test for the Sindh University और एनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो है प्रॉफिट और लॉस परसेंट। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि प्रॉफिट हम किसे कहते हैं। The amount gained by a selling a product with more than its cost price. वो अमाउंट जिसमें हम किसी भी प्रोडक्ट को सेल करें उससे उसकी कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा, मतलब किसी भी ख़रीदी हुई रकम से अगर हम किसी चीज़ को ज़्यादा सेल कर रहे हैं तो वो हमारा क्या कहलाएगा, प्रॉफिट। ठीक है, तो हम दूसरा टर्म आता है लॉस। तो लॉस हम किसे कहते हैं, the amount of seller incur after selling the product less than its cost price. वो अमाउंट जो हम अपनी ख़रीदी रकम से कम में सेल कर रहे हैं। ठीक है, अगर हम किसी भी चीज़ को उसकी ख़रीदी रकम से कम सेल करेंगे तो जाहिर सी बात है हमें लॉस होगा, तो उस टर्म को हम क्या कहते हैं, लॉस कहते हैं। तो कॉस्ट प्राइस हम किसे कहते हैं, cost price the amount in which anything is bought. वो अमाउंट जिसमें हम किसी भी चीज़ को ख़रीदते हैं उस रकम को हम क्या कहते हैं, कॉस्ट प्राइस। और इसे लिखने का तरीका क्या होता है, सीपी। ठीक है, और उसके बाद एक टर्म आता है सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस हम किसे कहते हैं, the amount in which the product is sold. वो अमाउंट जिसमें हम किसी भी प्रोडक्ट को सेल करें उसी रकम को हम क्या कहते हैं, सेलिंग प्राइस। इसको हम कहते हैं एसपी। ठीक है, और उसके बाद कुछ फार्मूलाज आते हैं कि हम कॉस्ट प्राइस कैसे फाइंड करें, लॉस या लॉस परसेंट, उसके अलावा सेलिंग प्राइस कैसे फाइंड करें। तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स सो जो फार्मूले थे वो मैंने लिख लिए हैं। तो प्रॉफिट हम कैसे फाइंड करेंगे, हम अपनी बेची हुई रकम में से ख़रीदी रकम को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें प्रॉफिट मिलेगा। और लॉस हम कैसे फाइंड करेंगे, हम अपनी ख़रीदी रकम से अपनी बेची रकम को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें लॉस मिलेगा। और एक टर्म और आता है प्रॉफिट परसेंट। तो अगर किसी भी चीज़ में हमें प्रॉफिट हुआ है तो प्रॉफिट तो प्रॉफिट वो हमें परसेंट में कितना हुआ है, तो अगर वो हमें फाइंड करना हो तो प्रॉफिट ऊपर डिवाइड में हम अपनी ख़रीदी रकम रखेंगे, मल्टीप्लाई किससे करेंगे, हंड्रेड से। और एक टर्म और आता है लॉस परसेंट। तो लॉस परसेंट हम किससे फाइंड करते हैं, लॉस ऊपर रखेंगे, डिवाइड बाय हम अपनी ख़रीदी रकम मल्टीप्लाई बाय किससे करेंगे, हंड्रेड से। ठीक है, उसके बाद कुछ टर्म्स आते हैं कि selling price when profit and loss percent are given. जब भी हमें लॉस परसेंट और प्रॉफिट परसेंट या गेन परसेंट गिवन हो तो हमें सेलिंग प्राइस कैसे फाइंड करेंगे। तो सेलिंग प्राइस हम फाइंड करेंगे जब भी हमें प्रॉफिट परसेंट गिवन हो तो hundred plus profit percent divide by hundred multiply by हम अपनी ख़रीदी रकम सीपी। तो इसी तरीके से जब भी हमें प्रॉफिट मिला हुआ हो तो हम अपनी एसपी यानी सेलिंग प्राइस इसी फार्मूले से फाइंड करेंगे।
उसके बाद अगर हमें लॉस परसेंट मिला हुआ हो तो लॉस परसेंट में हम अपनी सेलिंग प्राइस कैसे फाइंड करेंगे? तो सेलिंग प्राइस का फार्मूला होता है हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट, जितना भी हमें लॉस हुआ है, divide by one hundred multiply by किससे करेंगे हम अपनी ख़रीदी रकम से, तो हमें यानी सेलिंग प्राइस मिल जाएगा। और उसके बाद जब भी हमें प्रॉफिट या लॉस परसेंट गिवन हो तो हम अपनी कॉस्ट प्राइस, हम अपनी ख़रीदी रकम कैसे फाइंड करेंगे? तो इसका फार्मूला बहुत ईजी है। तो जैसे आ, मैंने आपको थोड़ी देर पहले पढ़ाया था कि जब भी आपको प्रॉफिट परसेंट गिवन हो तो सेलिंग प्राइस हम कैसे फाइंड करते हैं, sale one hundred plus profit percent divide by hundred. तो आप वीडियो पीछे करके वो भी देख सकते हैं, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस जब हमें फाइंड करनी हो तो उसी फार्मूले को हम क्या कर देंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, one hundred divide by one one hundred plus profit percent multiply by S P, ठीक है। उसके बाद जब भी हमें प्रॉफिट या लॉस परसेंट गिवन हो और हमें सीपी यानी हम अपनी ख़रीदी रकम को फाइंड करना चाह रहे हैं तो इसी ई फार्मूले को यानी एसपी में अगर लॉस परसेंट गिवन हो तो एसपी जब हम फाइंड करते हैं इसी ई फार्मूले को हम रेसिप्रोकल कर देंगे तो क्या हो जाएगा, one hundred divide by one hundred minus loss percent multiply by S P. तो ये सारे फार्मूलाज थे जो हम यूज़ करेंगे अपने न्यूमेरिकल्स में। तो सबसे पहले जो हमारा पहला प्रॉब्लम है, तो हमारा पहला प्रॉब्लम जो है वो है अ मैन बाइज, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट रिलेटेड प्रॉफिट और लॉस परसेंट से वो मैंने लिख लिए हैं, जो हर एग्जाम में, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम या किसी भी यूनिवर्सिटी का, जनरल यूनिवर्सिटी का टेस्ट हो उसमें ये लाजमी आते हैं, ठीक है। तो पहला जो क्वेश्चन है हमारा, a man buys a fan for R S one thousand and sold it for loss fifteen percent, what is its selling price. जब भी कोई फ़ैन वन हंड्रेड प्राइस में ख़रीदा गया हो और उसे सोल्ड करें हम फिफ्टीन परसेंट के लॉस से, तो बताओ उसकी सेलिंग प्राइस क्या थी, ठीक है। अब देखें तो सेलिंग प्राइस का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, आपको ऑप्शन भी मिले हुए हैं, option A eight hundred, option B nine hundred fifty, option C eight hundred fifty और ऑप्शन डी कोई भी नहीं। तो अब देखें तो जब हमें आ, सेलिंग प्राइस, हमें सेलिंग प्राइस फाइंड करनी है ना, तो सबसे पहले हम क्या फाइंड करेंगे। अब देखें स्टूडेंट्स, हमें इसकी सेलिंग प्राइस फाइंड करनी है। तो अब देखें फिफ्टी परसेंट जो हमें लॉस हुआ है ये फिफ्टी परसेंट हम अपनी ख़रीदी रकम पे लगाएंगे, जो भी रकम आएगी वो रकम अब हम अपनी ख़रीदी रकम से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें सेलिंग प्राइस मिल जाएगी। इसका मतलब सॉल्यूशन में हमें क्या क्या मिला हुआ है, सेलिंग प्राइस हमें मिली हुई है वो कितनी है, वन थाउजेंड। उसके बाद हमें लॉस परसेंट भी मिला हुआ है वो है फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। अब देखें ये लॉस परसेंट जो है हम अपनी सीपी पे लगाएंगे, क्या होगा, फिफ्टीन परसेंट का लॉस फिफ्टीन परसेंट का लॉस जो हुआ वो हम अपनी किस पे लगाएंगे, हम अपनी ख़रीदी रकम यानी वन थाउजेंड पे लगाएंगे। ठीक है, तो अब देखें ये दो ज़ीरो इस दो ज़ीरो में कैंसिल कर दें। अब टेन को जब हम फिफ्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा वन फिफ्टी। इसका मतलब जो हमें लॉस हुआ है, जो हमें लॉस हुआ है वो लॉस कितना हुआ है, वन फिफ्टी का लॉस हुआ है। तो ये लॉस हम अपनी ख़रीदी रकम में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें एस पी मिल जाएगा। तो एस पी हमारी कैसे फाइंड होगी, सी पी माइनस लॉस। ठीक है, तो एस पी, अब सी पी, सी पी क्या है हमारी वन थाउजेंड माइनस लॉस क्या है हमारा वन फिफ्टी। अब वन थाउजेंड में से वन फिफ्टी को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा एट हंड्रेड फिफ्टी। तो ये आपकी ख़रीदी रकम हो जाएगी। अब देखें आपका ऑप्शन कौन सा हुआ, option A eight hundred, option B nine hundred fifty और ऑप्शन सी है एट हंड्रेड फिफ्टी का। ठीक है स्टूडेंट्स, तो हम चलते हैं हमने अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो स्टूडेंट्स हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है Ahmad bought a box of pens for R S two hundred two thousand four hundred and sold at profit of four hundred. Find the selling price and also profit percent. ठीक है, अब देखें अहमद जो बॉक्स ऑफ पेन्स ख़रीदा है वो कितनी रकम में ख़रीदा है, two hundred two thousand four hundred, और उसे बेचा कितनी रकम में, वो बेचा है कितने प्रॉफिट पे, फोर हंड्रेड प्रॉफिट पे। तो हमें पूछ क्या रहा है, उसकी सेलिंग प्राइस पूछ रहा है और प्रॉफिट परसेंट पूछ रहा है। ठीक है, अब देखें हमें पता है कि सेलिंग प्राइस हम कैसे फाइंड करते हैं, हम अपनी ख़रीदी रकम में यह प्रॉफिट ऐड करेंगे। हम अपनी ख़रीदी रकम में जो प्रॉफिट ऐड करेंगे वो हमारी सेलिंग प्राइस होगी। ठीक है, तो सबसे पहले सेलिंग प्राइस कैसे फाइंड होगी, एस पी वो होगी सी पी यानी अपनी ख़रीदी रकम में से प्रॉफिट को प्लस करेंगे। ठीक है, तो हमारी ख़रीदी रकम कितनी है टू थाउजेंड फोर हंड्रेड और उसमें से फोर हंड्रेड प्लस करेंगे तो आपकी एस पी यानी बेची हुई रकम कितनी हो जाएगी टू थाउजेंड एट हंड्रेड। ठीक है, मतलब हमने वो चीज़ टू थाउजेंड एट हंड्रेड में बेची है। ठीक है, अब देखें अब क्या पूछ रहा है, and also find the profit percent. अब बताओ कि प्रॉफिट हमें कितनी परसेंट हुआ है, कितना परसेंट प्रॉफिट हुआ है हमें। तो हमें पता है कि प्रॉफिट परसेंट का जो formula होता है वो होता है प्रॉफिट ऊपर, प्रॉफिट कितना हुआ है फोर हंड्रेड का, और डिवाइड में सी पी, और सी पी हमारी कितनी है two hundred, two thousand four hundred, multiply हम किससे करेंगे वन हंड्रेड से। ठीक है, अब देखें ये टू ज़ीरो इस टू ज़ीरो में कैंसिल कर दें। अब फोर हंड्रेड को जब हम चौबीस से डिवाइड करेंगे तो ठीक है स्टूडेंट, जब हम फोर फोर हंड्रेड को ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे तो आपका प्रॉफिट आ जाएगा कि आपने प्रॉफिट कितना हासिल किया। जब आप डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा सिक्सटीन पॉइंट सिक्स परसेंट। ठीक है, तो ये आपका प्रॉफिट हुआ। तो ये था आपका क्वेश्चन जो कह रहा था कि सेलिंग प्राइस सेलिंग प्राइस भी बताओ और प्रॉफिट परसेंट भी बताओ। ठीक है, उसके बाद जो थर्ड प्रॉब्लम है हमारा वो है Ali sold a product at one thousand At the loss of two hundred find the cost price and also loss percent of product. ठीक है, अब देखें अली ने कोई भी चीज़ जो बेची है वो है वन थाउजेंड और कितने लॉस पे बेची है टू हंड्रेड और पूछ क्या रहा है कॉस्ट प्राइस। अब देखें, अब हमें कॉस्ट प्राइस फाइंड करनी है ना, तो हम अपनी बेची हुई रकम में से लॉस को सब्ट्रैक्ट करेंगे। बेची हुई रकम में जब लॉस सब्ट्रैक्ट होगा तो हमें अपनी ख़रीदी रकम मिल जाएगी। तो यानी अब सीपी का जो फार्मूला होगा वो क्या होगा, एसपी माइनस लॉस, यानी सेलिंग प्राइस माइनस लॉस। तो सेलिंग प्राइस हमारी कितनी है वन थाउजेंड माइनस लॉस हमारा कितना है टू हंड्रेड का, तो आपकी सीपी यानी ख़रीदी रकम हो जाएगी एट हंड्रेड। ठीक है, तो ये तो आपकी ख़रीदी रकम हो गई। उसके बाद क्या पूछ रहा है, and also loss percent of the product. अब बताओ कि उस प्रोडक्ट को हमने कितने लॉस से, कितने लॉस परसेंट से बेचा है। ठीक है, तो अब देखें लॉस परसेंट हमें फाइंड करना है, तो लॉस परसेंट का जो formula होता है वो होता है लॉस ऊपर divide by CP multiply by one hundred. ठीक है, अब लॉस हमें कितना हुआ है टू हंड्रेड का, तो टू हंड्रेड ऊपर डिवाइड में सीपी, सीपी हमारी कितनी है एट हंड्रेड, मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, सीपी तो हमें फाइंड फाइंड की ये कितनी आई एट हंड्रेड, मल्टीप्लाई किससे करेंगे वन हंड्रेड से, तो वन हंड्रेड वन टाइम, ये एट टाइम, और जब आप टू हंड्रेड, तो ठीक है स्टूडेंट्स, तो आगे क्या होगा, loss percent is equals to two hundred divide by eight, और जब आप टू हंड्रेड को एट से डिवाइड करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। मतलब जो आपका लॉस परसेंट हुआ है वो कितना हुआ है ट्वेंटी फाइव परसेंट हुआ है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है वो है a chair is bought for R S six hundred and sold at the loss of ten percent, find its selling price. ठीक है, अब एक चेयर है जो ख़रीदी गई थी सिक्स हंड्रेड में और उसे बेचा गया है टेन परसेंट के लॉस पे। अब बताओ कि उसकी सेलिंग प्राइस कितनी है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखें ये जो लॉस टेन परसेंट हुआ है, ये लॉस टेन परसेंट जब हम अपनी सीपी पे लगाएंगे तो जो भी रकम आएगी वो हमारा लॉस होगा। ठीक है, तो वो लॉस हम फिर अपनी सीपी यानी ख़रीदी रकम में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें सेलिंग प्राइस मिल जाएगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या फाइंड करेंगे, तो सेलिंग प्राइस हमें पता है ना क्या होगी, कॉस्ट प्राइस माइनस लॉस। ठीक है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या फाइंड करना पड़ेगा, लॉस फाइंड करना पड़ेगा। ठीक है, तो लॉस हम कैसे फाइंड करेंगे, loss is equals to loss percent कितना हुआ है ten percent, ten divide by hundred किस पे लगाएंगे सिक्स हंड्रेड पे। ठीक है, तो वन हंड्रेड वन टाइम, यहाँ पे सिक्स टाइम। ठीक है, तो सिक्स को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा सिक्सटी। मतलब जो आपका लॉस हुआ है वो कितना हुआ है, सिक्सटी हुआ है। तो इस फार्मूले में जब आप लॉस की जगह सिक्सटी पुट करेंगे तो एसपी का जो formula होगा यानी सेलिंग प्राइस का, तो सीपी कितनी है हमारी सिक्स हंड्रेड माइनस लॉस हमें कितना हुआ है सिक्सटी का, तो सिक्स हंड्रेड में जब सिक्सटी को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा फाइव हंड्रेड फोर्टी। तो आपकी जो बेची हुई रकम है वो है फाइव हंड्रेड फोर्टी। तो अब देखो उसकी ख़रीदी रकम कितनी थी सिक्स हंड्रेड और बेची हुई रकम कितनी है फाइव हंड्रेड फोर्टी, तो ज़ाहिर सी बात है तो लॉस तो होगा ही। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस थे जो हर टेस्ट के रिलेटेड जो मैंने लिख दिए थे, तो जो मैंने आपको सोल्व करवा दिए। अब अगर वीडियो अच्छी लगी हो और समझ में आ गई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। लाइक किया करें, कमेंट किया करें और अपना ख्याल करें। Thank you for watching, see you in the next video.